राजीव, आपके पास आते हुए अब देखिए, समाजवादी पार्टी ने ये आरोप लगाया सबसे पहले कि हमारे वोट कटवा रही है BJP चुनाव आयोग से मिलकर। फिर महाराष्ट्र में चुनाव से पहले महाविकास अघाड़ी की तरफ से ऐसा ही आरोप लगाया गया। अब Arvind Kejriwal ने बाकायदा सबूत दिखाकर बड़ा आरोप लगाया है कि aamaadmiparty के वोट कटवाए जा रहे हैं। बाकायदा चुनाव आयोग को BJP ने लेटर हेड दिया है, कहां से कितने काटने हैं ये भी। तो ये BJP के साथ साथ चुनाव आयोग पर भी बड़ा सवाल है। तो क्या चुनाव आयोग को इस मुद्दे को गंभीरता से लेते हुए बात नहीं रखनी चाहिए?
निश्चित रूप से चुनाव आयोग का काम है और दिल्ली के मुख्य चुनाव अधिकारी को इस पर जवाब देना चाहिए। वैसे देखिए, जैसा वरुण ने कहा, <coughs> विपनेश, ये हर चुनाव से पहले मतदाता सूची को अपडेट करने का काम होता है। उसमें कुछ मतदाताओं के नाम काटे जाते हैं, कुछ नए नाम जोड़े भी जाते हैं। ये एक प्रक्रिया है। दिल्ली के बारे में ये जो डेडलाइन अगर डेट्स के हिसाब से आप देखें तो 18 अक्टूबर तक मतदाताओं का जो वेरिफिकेशन उसका काम होना चाहिए था 18 अक्टूबर। उसके बाद फिर वेरिफिकेशन के लिए उसमें कुछ त्रुटियां रहती हैं, फिर मतदाता अपनी एप्लीकेशन देते हैं। फाइनल जो मतदाता सूची है वो 6 जनवरी डेट है इस बार के, अगर आप देखें तो उसके पब्लिकेशन की डेट 6 जनवरी है। देखिए, चुनाव एक ही स्तर पर नहीं लड़ा जाता, चुनाव कई स्तरों पर लड़ा जाता है। आमतौर पर जब चुनाव आयोग तारीखों की घोषणा करता है तो हम मानते हैं कि चुनाव अब शुरू हो गया, लेकिन उसके पहले से ही चुनाव आयोग 3, 4, 5 महीने पहले से ही आ, आ, उस प्रदेश में या देश में जब होता है तो उसकी प्रक्रिया शुरू होती है। जो सबसे इंपॉर्टेंट उसका पड़ाव या पहलू है वो मतदाता सूची का प्रकाशन है, मतदाताओं के नाम का होना है। और इसी स्तर पर अभी दिल्ली में चूंकि आपको पता है कि aamaadmiparty के भी वॉलंटियर और BJP के भी कार्यकर्ता अभी से पिछले एक डेढ़ महीने से ही अगर आप देखें तो डेढ़ दो महीने से घर घर जाकर मतदाताओं को, दोनों पार्टियों की तरफ से मतदाताओं को जाना, उनका वेरिफिकेशन करना, उनकी सारी चीजें करना हर तरफ दिल्ली में चालू है। तो अभी जो शाहदरा का मामला आया, Arvind Kejriwal का आरोप है और भारतीय जनता पार्टी के लेटर हेड पर ये एप्लीकेशन दी गई कि 11,000 लोगों का नाम जो है वो कटवाने की एप्लीकेशन दी गई, लेकिन डीएम शाहदरा की तरफ से जो बयान आधिकारिक तौर पर आया है उन्होंने कहा कि चार सौ सड़सठ एप्लीकेशन ही आई और आ, उनका कहना है कि इतनी बड़ी संख्या में नाम नहीं है। हालांकि aamaadmiparty ने उनके बयान को पूरी तरह खारिज भी कर दिया। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जहां चुनाव आयोग को या चुनाव अधिकारी को बातें रखनी चाहिए और आंकड़ों को सामने लेके आना चाहिए, वरुण के साथ तो अभी मतदाता वहां के खड़े हैं जिनका मकान अपना है और उनके अभी पीछे लोकसभा में उन्होंने मतदान किया था लेकिन इसमें नाम नहीं है। तो अब जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो काम चुनाव अधिकारी या चुनाव आयोग को करना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी उसको आ, उसकी तरफ से जवाब दे रही है कि जो काम हो रहा है वो सही हो रहा है। BJP ने ये आरोप लगाया है कि उसमें बहुत सारे वोटर्स ऐसे हैं जो बोगस हैं, फर्जी हैं और रोहिंग्या और बांग्लादेशियों का नाम जोड़ा गया है और वो Arvind Kejriwal फंडिंग के थ्रू और जो उनका आरोप है कि वो वोट उन्होंने जुड़वाए हैं जो इलीगल हैं और एक एक कमरे में पंद्रह पंद्रह, एक एक कमरे के मकान में पंद्रह पंद्रह, अठारह अठारह वोटर कैसे हो सकते हैं। देखिए, ये जो तथ्य है या आरोप प्रत्यारोप का दौर तो चुनाव में चलता रहता है।
जी।
मूल बात है चुनाव आयोग की साख का, मूल बात है चुनाव आयोग की पारदर्शिता का, मूल बात है कि चुनाव आयोग की जो पिछले कुछ दिनों से चुनाव आयोग पे जो सवाल उठता है वो ज्यादा गंभीर है। और आ, देश के आम आदमी को या दिल्ली के आम आदमी को, आम आदमी मतलब उनके कार्यकर्ता नहीं, जो आम जनता है उसे ये लगना चाहिए कि पारदर्शिता है और कहीं ना कहीं इसमें कहीं कोई गड़बड़ी या किसी गलत मंशा से ऐसा काम नहीं किया गया है।
वोटर्स।
लेकिन इस तरह की जो इरेगुलरिटीज है, अनियमितताएं हैं, वो हमेशा हर चुनाव में देखने को आती है। लेकिन aamaadmiparty और Arvind Kejriwal को आप जानते हैं, वो दूसरे तरह की राजनीति करते हैं। चुनाव से बहुत पहले ही उन्होंने इस चीज को उठा दिया और मुद्दे को गर्म कर दिया। सिर्फ शाहदरा की बात नहीं है, उन्होंने कई आर के पुरम, सीमापुरी, कई इलाकों का नाम उन्होंने लिया है। और जो कि संख्या की दृष्टि से तो अब ये शाहदरा की डीएम चूंकि चुनाव अधिकारी भी होती हैं, तो अब ये निश्चित तौर पर मामला उठा है तो इसको रेक्टिफाई या वेरीफाई किया जाएगा। aamaadmiparty का ये कहना है कि 18 अक्टूबर की जो डेडलाइन थी उसके बाद न नाम जोड़े जाएं न घटाए जाएं, कोई नाम 18 अक्टूबर के बाद नहीं काटे जाने चाहिए। तो अभी चुनाव आयोग इस मामले पर मुझे लगता है कि उसको चीजों को साफ करना चाहिए। 6 जनवरी अभी डेट है, अभी टाइम है एक महीने का आ, प-, उसके प्रकाशन का मतदाता सूची के, तो उससे पहले ये सारी इरेगुलरिटीज को ठीक होना बहुत जरूरी है। और अगर ऐसा हुआ है, आ, दोनों तरफ की बातों को तभी सही माना जाएगा जब चुनाव आयोग की तरफ से कोई आंकड़ा या कोई बात सामने आए।
बिल्कुल राजीव, आप सही कह रहे हैं। अगर राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दू, को दूर रख दें तो ये चुनाव आयोग की साख और पारदर्शिता पर भी सीधा सीधा सवाल है।